तदिल्ली पलिसों लो स्पेशल प्रेस कांफरेंस दोरान कई वड़े खुला से कार देते गए ने जहां गोल्डी बराड़े संपर्क दे विच संदो में शूटर दो शूटर गिरफतार कीते गए ने बलेरो गड़ी दे विच चार शूटर मौजूद सन जेहत वनुदास देए प्रियवात फॉजी बलेरो गड़ी चलार रहा सी अगवाई कार रहा सी प्रियवात फॉजी करोला कारनू जगरूप रूपा चलार रहा सी वनुदास देए एक बहुत बड़ी लीड उन लगी है प दिल्ली पुलिस दिप्लेस कांफरेस्ट दुरान कई वटियां घलना आज एड़िट कीतियां गियाने शूटराने दे कोल हमले दुरान कार दे विच गरनेड तक मौझूद सान लोड पेंदी का गरनेड भी सुट सकते सान कोल छे शूटराने मूझसे वाला ते गोलियां चला पुलिस दिप्लेस कांफरेस्ट दुराने कई वटियां गलना निकल के सामने आई तुसी सोचो मल्टिपल रेकी करंदी गाल निकल के सामने आई एक वार रेकी कीती गई उस तो बाद दसे आ गया है के बलैरो अते करोला गड़ी जे विच कौन-कौन स्वार सी अभी उन्द पास दिता गया है करोला गड़ी नो जग रूप रूपा जला रहा है सी जाद कि प्रियवरत फौजी बलैरो दे विचे सवार सी बुल छे शूटरा ने बोलियां जलाई यां बुल छे शूटर सी बोल्डी ब्राड़ देल लगातार संपर्क दे विच सन ते वड़ी गल एक के संताली एके सीरीज दी राइफल असॉल्ट राइफल दा इस्तेमाल कीता गया है शायद तुसी प्रेस कॉंफरेंस दोरान पहला ब्यान ओफीशल ब्यान होन सुने आने हाला कि गलना कई वर निकल के सामने आ रही हैं सी पर पुलिस एस गल नो एडिमिट नहीं सी कार रही के एन 94 दा इस्तेमाल होया है जाएके संताली दा इस्तेमाल होया है पर आज ये गल निकल के सपश्च कर देती पुलिस ने मनपरित मन्नू ने मुसे वाला दे उपर एके संताली देना गोलिया चलाईया जग रूप रूपा अते मन्नू ते प्रियवरत फौजी मुख हमले दुरान कार्द विच गर्नेड भी मौजूद सी वाकी चीज़ समझिया जा सकता है कि किस बड़ी त्यारी दिनाल शूटर है सी सिद्धू मुसेवला दा कतल करन देलाई जियां तो अनुदास देए रेकी तो लेके हमला करन तक हमला करन तो बाद शेल्टर तक ते करफ्थारियanne जटी फड़ी गई तो अन्दो बाद गिरिफ्तारियां ओ चुकिया है ने एस मामली देवेची है है दो गिरिफ्तारियां सब्तों एहम ने क्योंकि ऩोखिए शूटर सी उस गड़ी देविच समार सी वलियारो होते करूला गड़ी जड़ी फटी गई उतों गल हुन निकल के सामने जाद आई है के किस संताली राइफल देनाल पोलियां चलाईयां गियां हमले तुरान गड़ी दे विच गरनेड तक मौझूद सी ते समझिया जा सकता है के पंजार दी सरहाद टपन लगयां किस वड़ी त्यारी देनाल लैस सी ते कितों कितों हुंदे है शूटर गरनेड एके संताली वर की राइफल आते हो रसनाल है के सिद्धू मुसे वाला दे पेंड तक जा पहुंचे थे आखरकार सिद्धू मुसे वाला दा कतल कर देता गया गर्जाब है दिल्ली पुलिस दिए स्पेशल प्रेस कंफरेंस जिस दुरान कई वड़े खुलासे किते गए तो अनुदास दिये लगातार जिननी भी लीड आरही है दिल्ली पुलिस दे वाले तो आरही है पन्जाब पुलिस आंकर कार तक प्ली परची जड़ी के पटेरोल पंपदी परची सी उसरा ही उसे पेटरोल पंपद आग पहुंचे गे उस तो बाद सीड़ी फोटेज हासल किती पर बड़ी लीड जड़ी हासल होई है दिल्ली पुलिस हो आज ब्रीफिंग देती गी है सिद्धु मुसेवला कतल मामले दे विच कशिश बलेरो गड़ी चला रहा सी जड़ की उस दे नाल अंकित सिर्सा दीपक प्रियवत फौजी ऐस सारे शूटर सवार सन इकोई कार दे विच दूजी गड़ी सी करोला जड़ी की जगरूप रूपा चला रहा सी तो अनुदास दे ये स्दे नाली स्पश्ट कारते था गया कि मनप्रित मनू गड़ी दे विच सवार सी जिसने सिद्धु मुसेवला दे उपर पहलई गोली मनप्रित मनू ने चलाई अपनी एके संताली रैफल दे नात उस्तो बाद मनप्रीत मन्नू अते जगरूप रुपा निकले प्रियवत फौजीदा जड़ा मड्यूल सी उना ने गड़ी देओ पर तावड तोड गोलियां जलौनियां शुरू कार देती हैं तबाद गड़ी प्रियां कटल कर देती है जाए किसिद्धो मोजसे वाला कतल मामले देविचर दो मोडूल सी, एक करोला गड़ी दे बीच, एक बुलेरो गड़ी दे बीच, मनप्रीद मन्नू ने पहली गोली चलाई, कुल छे शूटर स्यूटर और आफर देसी लिए जाएट सेन वाहरा जब है। ज़िए पर आपनारती है। और में क्योट्व भागोंग देशिक रिक्षा प्मोर्शिभ। क्योट्व, टीज़ पेस्टॉट्व में क्या क्या था प्रिएधिस में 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 देगे हुआ है। कि असर भुंखक प्राइब आप के खाथ इख सारे भी Але्टित लुढ इन 2 टृइख विल अछर्वल के खागा रुझ एके सीरीज एस यूस्ट येस जड़ार हमला कीता गया जेकर है हमला किसे भी सुर्ट दे विचे फेल होंदी कगार तक पहुंचदा था हमला रहतो तक त्यार सी के गरनेड भी सुटना प्याता उसुट सकदे सी छे शूटर दो गड़ियां दे विट सवार होके आए एके संताली राइफल ता इस्तेमाल कीता गया प्रिवरत फॉजी अते मनपरित मन्नू ए जड़े दो नाम मुख तोरते निकल के सामने आ रहेने पुल छेफ शूटर केड़े केड़े सी ओवी नामस पष्ट कर देते ने पुलिस ने जियां तो अनुदास दिये पुलिस वोल आजया बड़े खुलासे कर देते गएने ते नाली कोल्डी ब्राड जड़ा की किनेड़ा दे विच्व पैठा होया लगा थार एस मोड्यूल नूँ खुम देर्या सी कोल्डी ब्राड दे संपर्क दे विच्व सानाय सारे दे सारे उन किन्ने किन्ने रेकी की कौन कौन हमला दे विच्व शामल सी केड़ी राइफल दा इस्तेमाल होया किन्ने बंदे सी पुल किन्ने शूटर सी है सारियां गलना उन पुलिस दे सामने आए वेखना होगा कि बाकी दे जड़े शूटर हले था कि नहीं फड़ेगी हो कर उताक फड़े जानगे पर एके स सम्ताली दा इस्तेमाल होना अते गर्नेड तक बैक आप बस्ते नाल ले आए जाना ए वड़ियां गलना जे दिल्ली पुलिस वो रखियां गया ने मीडिया दे सामने हर्परित बंदेशा साड़ना साड़ इस योगी जोड़ चुके ने फिलाल ऐसे खबर ते और अपडेट साड़ी और चापे मारी का रहा थी जैसे तरीके ना स्पेशल सीपी अजिस तालिवाल दास्पी रहतां की क्राइम सीन जड़ा थी ओ पंजाब सी इससे बाब जु दिल्ली पुल साड़ा से लगातार काम कर रहा थी जैसे चाल दियां काम्याभी मिली है जड़े लोग दूसरी पिछे करोला से दो लोग साड़ किनने पिस्टल ना फायर कीता किने के संताइब ना कीता इस दी जिल्सले बार तरीके दिल्ली पुल सालो ब्रीफ कीता गया लेकिन अब तो एहम चीजे की दो में शूटर जड़े ने जड़े कि दुमू से जड़ा करतल देवेचे दिल्ली पुल्स कामयाब होई है सिदे तौरते का मनी जाए कि होन जैसी के दिल्ली पुल्स अकरे लगी होई यह अन्या जाए कि होष्वार बटा पेरे एक ट्रू भी मेर सकता है यह जा रहा है कि एना चुजड़े शूटर सान उसिदे तौरते गोल्डी ब्राड दे नाल यह मांत्र दूसरी औहम से नहां चीज़ ने इस गालडा में इस केट शीर लोह आज़ ने जानकरी वी आज दिल्ली पूल जे दुछ प्रेस कांफरेंस से सांजी किती गई के डिटी बलेरो गड़ी सी इनों प्रेयर वरत और वाजी जड़ा उसने जड़ा रहा थी इस तो लावाई दूसरी गड़ी सी उनुझ जगरूप रूपा चला रहा थी तो एज़िए चीजा ने इना नों दस्टाएगा दूसरी एहम च जाये कि दिल्ली पुल्स वालों मुसे वड़ा हत्या कांड देवेचे एक वड़ा ब्रेक्थ्रू हासल होया है और देखना होएगा कि जड़े बाकी चीजा ने हो के वे निकल के हूं दूसरी एहम चीज और कोशिश एशाए दिल्ली पुल्स दिवी होएगी कि जड़े लो पुश केज करें यह होएगा तो यहां फिर इस एक कनूनी पेचे क्योंकि कतल डिड़ा ओए पंजाब चो होया क्राइम सीन्स पंजाब दा है तो हो साकता है कि जड़े दो मुझरम पढ़े गए ने वास्ते प्रडेक्शन वरेंट लेके पंजाब पुल्स इना दो मुझरम मुझरम ने इना नू लेके जाए ते अगली अपनी कारवाई होते करें ते मन्या जाए कि सिदू मुझर वारा हस्ते है कांड देवेच आज दिल्ली पूस देहात वड़ी कामया भी लगी है हर पर जानना ताड़कुल है भी जाहांगे जिस तांग दिनाला प्रेस कांफरेंस देवेच तमाम नाम रख देते हैं गयने जड़े गिरफतारी होई है जड़े दो शूटर फड़े गयने ना बारे की कुछ जानकारी मुझर ले तो औरते फिलहाल निकल के सामने आरी है कि केड़ी कस्टेडी देविज ने किते रखे गेने कि इस बारे दिली पुलिस ने कोई ब्रीफिंग कीती है इसकाल से बिल्कुल साफ करता जिस्ता थी अपने प्रीशी देवेची कैसी बहुत सारी चीज़ां तो अनू आपना राख दिलूकन दा इंतराम करना दूसरी एहम इह दस्वाना कि इननों किते रखे गया यह काफी मुश्कल होंदा है आलाकि स्पेशल सेल दीका स्टीचे लोग रहें देने स्पेशल सेल इनना को पुछकेश कर रहे है उस तो बात तस्वीर साफ होएगी कि जेकर इननों कोट्च पेश कीता जान दा थे कोट कि इननों इनना सारे कनेक्शन हों जोड़ें ची जाहर तौरते दिल्ली पूल्स लगी होई है ते दिल्ली पूल्स ओन वाले दिना से मनना जाए कि इस सारे नाम था निकल के सामने आगे कि कशिश बलेरो गड़ी चला रहा सी नालंकित सिर्शा सी दीपक सी प्रियवरत सी ते दूजी गड़ी दे विचे जगरूप रूपा थे मनपरित मनुसी पार एना विचो गिरफतारी केड़े दो शूटरां दी होई है कि ओवी नाम हले फिलाल पूलिस ने डिस्कलोज कीते ने जाफिर ने जाए नाम ने वह जानकरी हैं सांजी नहीं कर सागते हैं बहुत सारी जानकरी है हो जी यह जड़ी नहीं सांजी करनी चाहेगी मीडिया जिनार प्रेस जिनार कि जेकर ओगला बाहर जान गया तो ओ इस केस नूं कमजोर भी कर सागते हैं जड़े होर आरोपी ने और अलर्ट हो सागते ने जाहर तोरते दिल्ली पूस ने आज जड़ा एक वड़ा कुला जिरूर थाह है कि जिनार बाहत ह ही दे काप कहाणी सेल ने लेकिन पूरी कहाणी यहां कि जो में ख्ड़े जाणगे दे ओन नार्ट होर एक دي ने तो शवेड़े कि और रे 1984 की जिसी चैनल आर लेकिन और से गालनों जेकर हुन अगे दी सोची है जिदा कि तुसी वी जिकर कीता कि हुन पंजाब पुलिस है रिमांड ले सकती है ते फिलहाल हुन ऐसे पूरे प्रोसीजर नो क्योंकि इंटर स्टेट हुन मसला हो गया जिस टांग दिनाल लॉरंस विश्णोई दी रिमांड हासल करन धली पंजाब पुलिस नो दिल्ली आंपया है ऊदरी काफी कर्णोधी पेचीदी यहां त सामना करना पया हुन ले समझा जासे धा किhd पूरेशन मियुघ कोडिनेयंट कार रही होगी तब उनक दूच्याब कॉडिनेशन श़्ण की एगी है पॉसिबल नहीं है गा सारी इंटल ने जडियां सूचना रहे जरूर सांजियां किसी यह उन्गियां उन्गियां उने देखना होएगा कि जेकर जेड़े दो लो गरेस्ट होएने कि इना नू बुल्स जेडिये जितों पजाब दी ओंकी मांग दी इना दी कस्टडी ते फिर उससे तरीके नड़ी होएगा जिमें लॉरेंस दा होया थी बकाइदा कोट तो बरंट लेया जाएगा फिर इना नू प्रडेक्शन बरंट पे ही लेके जाया जाता है लेकिन जाहिर तोरते दिल्ली पुलिस जल्दी नहीं करेगी दिल्ली पुल्स जाहेगी कि पहलो इस पुरा जाहेगी जाएगा फिर जाहेगा जिए पता लगेगा क्या फिर्मुज बड़े करना बड़ा मुश्कल रहेंदा है लेकिन यहुण तश्वीरोदों साफ होएगी जिए मुख मुर्जम जड़े ने उख पढ़े जानके दे ए पता लगएगा क्या फिर्मुज देग पिच्छे वजा की सिए अर्पितता नू कांग एसी चाहंगे कि तुस्सी बनेरो साड़ना पर फिल्हाल जो मुडली जानकरी होर निकल के सामने आ रही है दस्या जा रहे है कि जड़े जड़े शूटर्स फड़े कि नोना दा नाम भी सामने आया स्पेशल सेल ने प्रियवर् भी असला बरामत कीता गया है अर्पित उसी बनेरो साड़ना पर रहा है जड़े जानकरी निकल के सामने आ रही है अपने दर्शकान दासरे आख गरनेड फड़े गए ने टेटो नेटर फड़े गए ने तिन पस्तौला फड़ियां गियाने जानकरी दस्या जा रहे है कि भी निकल के सामने आ रहे है प्रियवरत फौजी अते कशिश जड़े किया सामले दे विचे सवार सी एरा नो पुलिस ने किरफतार कीता लगातार साड़े सी होगी अर्पित बंदेशा साड़नाल बढ़े होएने पर बड़ी खाबर दे नाल तो आनू जानकारी लगातार द पुलिस ने चड़ियां गिरफतारियां कीतियां ने जिनाद विचे दो शूटर भी ने काता का पंजाब पुलिस ना शूटर दे रिमांड लहके लारस बिश्णोई दे सामने बठाके कर दिया है पुछ गिच क्योंकि लारस बिश्णोई हाथ एक गोल्डी पराड ऐस समाम ले दे विचे मास्टर मैंड तर अशा कि हम सबको बताया कि 29 माई को एक बहुती सेंसेशनल और ब्रेजन किलिंग होई थी पंजाबी सिंगर थे जो कि इंटरनेशनली भी जाने जाते थे शुबदीव सिंग जिनको पॉपुलरली सिद्धू मुसेवाला के नाम से जाना जाता है उसी दिन से उसी टाइम से जब हमारी स्पेशल सेल की टीम्स को इस घटना का पता चला तो बेना कोई टाइम गवाय हुए हमारी टीम्स ने लगातार इस पर काम करना शुरू करा हमारी सारी रेंजिस की टीम्स नॉर्धन रेंज, न्यू डेली रेंज, सदन रेंज, सौथ वेस्टन रेंज, सी आई रेंज सबने इसमें बहुत ही जादा अक्तेंसिव काम किया बहुत सारी जेल्स पे बहुत सारे इंत्रस्टेट बांडरीज पे और बहुत ही इनके जो सिंडिकेट के नोन मैंबर्स थे काफी जो इनके में सरगना थी उनको अर्डी स्पेशल सेल ने जैसे कि आपको पता है पहले अरेस्ट किया हुआ है और पंजाब में भी जो और्गनाइस्ट क्राइम है और खास तोर पे उनके जो दोनों नोटेबल बड़े केसिज हैं लास्ट दो साल के विक्की मिडू हेडा की किलिंग उसके भी जो दोनों में शूटर से उसको स्पेशल सेल ने रेस्ट किया दूसरा जो संदीप नंगल अंबिया का केस था उसमें भी जो में शूटर था उसको स्पेशल सेल की टीम ने रेस्ट किया काफी special cell के लिए भी बड़ी challenging टास्क था shooters को identify करना उस पे काम करना बिना वारदात के मौके पे जाए हुए क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं ये घटना पंजाब के एरिया में घटी तो हमारी कोई भी टीम क्योंकि scene of crime एक अलग जगा पे था और लोकल एरिया पे हम ऐसा कुछ नहीं करना चाते थे जो कि किसी भी तरीके से ऐसा हो कि हम किसी के भी investigation में बादा बनें बट उसके बावजूद हमारा ये हमारी टीम का मकसद था कि हम जल्द से जल्द जिन लोगों ने भी इस घटना को अंजाम दिया है उनको हम जस्टिस तक लेके आएं तो हमारी कुछ टीम तो ऐसी हैं जिनोंने आल्मोस्ट अठारा उन्द दिन से जो लगा तार बाहर इसमें कैम्प कर रही थी और छे शूटर जैसे हमने आपको पहले भी बताया था कि हमने छे शूटर इडेंटिफाई किये हैं तो वो छे के छे जो अभी है उनकी जो इडेंटिटीज हैं स्टैबलिश हो चुकी हैं कैसे उन्होंने खटना को अंजाम दिया कौन किस गाड़ी में थ था किसने पिस्टल फायर करी किसने एक फॉर्टी सेवन फायर करी तो वो सारी चीजें भी हम अभी इसको इसको इस्टैबलिश कर पाई हैं तो उस दिन की जो घटना थी उसमें दो मॉडियूल इस पे जो घटना को अंजाम देने में वो एक्टिव थे दोनों कोल्डी बरा से कैनिडा में जो बैठके इसको इंटच थे दोनों मॉडियूल से उन इंटच थे एक गाड़ी में बलेरो में जिसको कशिश चला रहा था जिसको प्रियवरत फॉजी जो है ये मॉडियूल को हेड कर रहा था अंकित सिरसा इनके साथ था और दीपक मुंडी इनके साथ था ये चार लोग बलेरो गाड़ी में थे और इस मॉडियूल को प्रियवरत फॉजी हेड कर रहा था जो करोला गाड़ी थी उसमें जगरूप रूपा गाड़ी चला रहा था मनप्रित मन्नू उसके साथ बैटा था तो जब शुबदीव सिद्दू अपने घर से निकले जैसा कि अलड़ी पजाब पुलिस ने बताया ही है कि एक संदीब केकडा अदाम का व्यक्ति है इसने इनीशल इंटिमेशन दी कि उनकी मूवमेंट हुई है और उनके साथ कोई उस टाइम सेकुरिटी नहीं थी उनके दो फ्रेंड्स थे तो उसी टाइम इनको इंस्ट्रक्शन आ करते हुए मनपरीत मन्नू ने एके 47 फायर करी तो उस बर्स्ट में जो सिदू मुसेवाला थे उनको गन शॉट्स लगे और उनकी थार वहीं पे रुख गई और करोला से फिर ये दोनों उतरे और पीछे जो बलेरो थी वो भी टेल कर रही थी उसमें से भी ये चारों जो श का अलरी खाका जो है वो पन्यापुलिस ने मीडिया के साथ शेयर किया है तो जब इन्होंने देखा की काफी बुरी तरह से इन्होंने असॉल्ट कर दिया है और उनके बचने की संभावना नहीं है तो ये उन दोनों गाडियों में वहां से वारदात को अंजाम देकर निकल गएं जो ये बाखी चार लोग थे ये बलेरो में अलगए इनको केशव धिक किया थोड़े किलो मिटर के बाद इन्होंने अपनी बलेरो चोड़ दी उसके बाद केशव ने ने टरांस्पर्ट किया वहां से फिर ये फटेबाद पहुंचे कुछ दिन वहां रुके फिर इस तारीख को सुबा के टाइम हमारी जो स्पेशल सेल्की टीम्स थी इन्हों ने इनको रेस्ट किया है ये है खारी मिठी रोड विलेज बारोई मुंद्रा पोर्ट के पास तो इन्हों ने वहां पे एक रेंटेड मकान किसी लोकल प्रॉपर्टी डिलर के थुरू ले रखा था क्योंकि जब इन्हें देखा कि आलरेड़ी कुछ फोटो आपको याद होंगी कि सर्कूलेट हुई थी जो कि एक इंटर्नल हमारा नोड था उसमें हमने शुरू में कुछ वर्किंग करी थी जिसमें हमने कुछ सस्पेक्ट्स को अंकित किया था किसी ग्राउंड पे लेक हुए इन से रेकवरी जो होई है वो है एट हाइए एक्स्प्लोसिव गरिनेड़ अलोंग विद अंडर बैरल गरिनेड लॉंचर और यह जो एची 36 एची गरिनेड थे वर यूजड विद गरिनेड लॉंचर यह गरिनेड लॉंचर एके 47 राइफल पे भी माउंट हो सकता नौ इनसे उलेक्क्रिक डेटूनेटर मिले हैं, एक एसॉल्ट राइफल मिली है with 20 राउंड्स, तीन सुफिस्टिकेटड स्टार पिस्टल्स मिले हैं of 0.30 बोर, 36 राउंड इन से 7.62 mm स्टार पिस्टल्स के मिले हैं और एक पार्ट एके सीरीज असॉल्ट राइफल का मिला है इसके इलावा इन्होंने पूरा जो इनका सिक्वेंस था जो इन्होंने कैसे ये गैदर हुए कहां ये मिले कुछ चीज़ें हम आपसे नहीं शेर कर सकते हैं हमने इन्फेक्ट काफी लेबरेटली आपको बता ही दिया है वो सारा हम उसको बिलकुल एक चेन की तरह इस्टैबलिश कर पाएं हैं विच वी विल बी शेरिंग विद अधर लाइनफोर्स्मेंट एजिंसीज जहां जहां इन्होंने जो जो कराइम कर रखा है पजाब पोलेस से भी हम regularly corporate करते आएं हैं और जो relevant information होगी क्योंकि scene of crime वहां है जो main investigation है वहां है लेकिन हमारे भी जो मकोका केस में इनको rest किया गया है मकोका केस में already हमने इन case indicate के जैसे कि आपको औरड़ी मेंबर्स पता हैं, औरड़ी रेस्ट किये हैं, लॉरेंस बिश्णोई को रेस्ट किया है, राजकुमार राजु बसोदी को किया है, संपट नहरा, रुविंदर सिंग, जगदीप जगू, प्रियावरत काला, राहूल सांगा, नरेश सेथी, अनिल लीला, अक्षे, सचन भांजा, संदीप काडा जथेडी, वरेंदर परताब काडा राना, ओम परकाश, काला, दीपक टिन्नू, और इन सब को अलड़ी स्पेशल सहल ने मकोका केस में अरेस्ट किया है, तो इस में केस में इनकी भी रेस्ट की करी गई है, क्योंकि ये उनी के सिंडिकेट के मेंबर हैं, और फर्दर जो भी कारवाई होगी, जब हमें लगेगा कि आप से शेर करनी है, तो हम आप से शेर करना है, तो हमें अभी तक पता है, जो इनकी इंटेरोगेशन से स्टैबलेश हुआ है, एके सीरीज की थी, और उसकी तो फ्रेंजिक्स हो और जब वेपन मिल जाएगा, जो अभी तक हमें इस्टैबलेश हुआ है, जो इंसिडेंट में यूज हुई है, वो एक एके सीरीज की सॉल्ट राइफल हुई है, मल्टीपल पिस्टल्स यूज हुए हैं, और ये जो गरनेड वगारा इनोंने रखे हुए थे, ये भी इनक कुछ ऐसा होता है कि इनकी पिस्टल से या उटमेटिक वेपन से बात नहीं बनती तो इनोंने ये गरनेड भी इस इंसिडेंट में यूज करने थे, आठ है, आठ है, आठ है, आठ है, और कहां के हैं बड़े में इस्टैश ये इंपोर्टेड हैं, तो डीटेल हम आप से डीपक मुंडी, मुंडी, ने ये फते बाद रुके, क्योंकि इनको भी था कि बड़ा इंसिनेंट है, और बड़ी घटना को इंजाम दिया है, और काफी इनको पता था कि काफी सारी मल्टीपल पुलिस फोर्सेज इनको पकड़ने कोशिश करेंगी, तो ये काफी अलर्ट और काफी इनोंने अपने हाइड आउट्स बदले, काफी और जो इनको पता था अपने आपको कंसील करने के लिए जो जो चीज़ें करनी थी, इनोंने तमाम चीज़ें को अंजाम दिया, ने ने, ने, वनपरीद मन्नो और जगरूप रूपा इंसिरेंट के बाद, थोड़ यह तो ऐसे हाइपोथेटिकल अंसर करना थो बहुत मुश्किल है, तोनों मॉड्यूल गोल्डी ब्राड से कनेक्टेट थे, दोनों को इंस्ट्रक्शन आरी थी, यह इंटरनल चीज़ है, यह हम आप से शेयर निए कर पाएं। प्रिवरत पॉजी क्या लॉर्ड इस्ट्री गैंक कर था या एक प्रिवरत पॉजी है, उसका एक आगे एस्सोसियेट है, उसके थ्रूँ दो शूटर थे, मोनो डागर के थ्रूँ, दो शूटर अलग थे, एक जो पेर था पज़ाब वाले शूटर का वो लग था, तो तीन मॉडियूल हम बोल सकते हैं, लेकिन जो बलेरो वाला मॉडियूल अवे परिवरत फॉजी हैड कर रहा था, तो आपको पंजाब पुलिस की प्रेस रिलीस देख लिए जो से मिल जाएंगे, प्रेस्ट कर तो लिए क्यों नहीं, कुछ दिन तो लगते हैं आरेस्ट करने वे, अभी वो इस्टैबलिश नहीं हुआ है, कुछ पार्ट ऑफ मनी हमने इस्टैबलिश किया है, पर क्योंकि वो पूरा कॉंक्लूसिव नहीं है, तो इसलिए हम अभी आप से, प्रेस्टैबलिश को से बतला ही लेना था, जो इसकी बिखनी देश्टैबलिश नहीं जा रहे हैं, क्योंकि हमारी इन्वेस्टिगेशन वो वाला केस सिर्फ नहीं है, स्पेशल सेल का जो मेंडेट है, वो है कि और्गिनाइज क्राइम को टैकल करना और एंटी टेरर एंगल को देखना, और हमारा होता है कि अगर कहीं बड़ा क्राइम हुआ है, उस क्राइम के जब भी कोई इन्जाम होता है, तो हम आगे प्रोएक्टेवली रियक्ट करते हैं, ताकि हम वोई चीज कल को राजधानी में ना हो, हम उस चीज को कोशिश करते हैं, जादा से जादा प्रवेंट करी जा सके, तो हमारा मकसद जो होता है कि किसी ने भी किसी भी बड़े केस को अंजाम दिया है, तो स्पेशल सेल उसको पकड़े, और ये शुड बरिंग देम टू जस्टिस, क्या मोटेव था, नहीं था, ये चीजें इन्वेस्टिगेशन का मेटर है, और अलड़ी हम कमेंट जसके थे हैं, ये हम अलड़ी आप बार बार वोई चीज क्यों सुनना चाते हैं, हमने बोला है कि मास्टर माइंड उसने अड्मिट किया था है, लेकिन आगे उसने किसको टासकिंग करी, कैसे टासकिंग करी, क्या कोई बेल रिलीज हो रहा था, कोई साथी था, या मुलाकात में बोला, क्या बोला, ये चीजें अगें माइनूट इन्वेस्टीगेशन की है, इस से हमारा बहुत ज़ादा फोकस नहीं है, इस टाम मारने के बाद इसने इनकी कॉल हुई और इसने बोला की काम कर लिया अच्छा कोश्चन है ये इन्होंने एक हर्याना में जगा है जहां पे इन्होंने जो रिजर्व वाले वेपन्स थे ये रख दिये थे और ये जो वेपन्स रिकवर हुए जो रिजर्व थे वारदात में यूज होने थे अगर जरूरत पड़ती ये इन्होंने रखे विलेज किरमारा डिस्टेट हिसार हर्याना में और ये प्रिवर्थ को जब अर्रेस्ट करके हम लेके आए तो उसके इंस्टेंस पे ये रिकवर इन्होंने ये जो चार लोग थे ये पीरियड्स में अलग अलग फेज़स में कुछ हफ़ते से ज़ादा थे और आठ नौ बार इन्होंने रेकी करी गए अलग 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 तरीके से चे शूटर थे मैं शूटर की बात कर रहा हैं सरफ अरेस्ट तो मल्टीबल हो चुकी हैं जिन्होंने हारबर किया जिन्होंने रेकी करी जिन्होंने मूवमेंट बताई लेकिन छे शूटर थे छे शूटर में दो रेस्ट हुए हैं ये पहले दो है और आपको क्या इन्फरमिशन आगी कि यह तो मैंने बोला हम नहीं बताएंगे यह आपको अभी बताए खारी मिठी रोड विलेज बारोई मुंदरा कच जो बलेरो का मौडियूल हेड़ था उसको हमने रेस्ट किया है जो बलेरो चला रहा था और जिसने उतर के फाइरिंग करी है बाकियों के साथ उसको रेस्ट किया है जिसने बलेरो वाले शूटर्स को वारदात के बाद ट्रांस्पोर्ट किया उसको रेस्ट किया है करोला वाले दो बाकियें और दो बलेरो वाले बाकियें और दो बलेरो वाले बाकियें बलेरो में अंकेत सिरसा और दीपक मुंडी बलेरो चला रहा था कशिश, साथ बैठा था प्रेवरत, अंकित सिर्सा और दीपक मुंडी करोला चला रहा था जगरूप रूपा और साथ बैठा था मनपरीत मन्नू जिसने असौल्ट राइफल से पहला बस्ट फायर किया थार को ओवर्टेक करते हुए